सेवा जोहार साथियों, आज हम सीखने वाले हैं कुछ दलहनी फसलों के नाम गोंडी भाषा में। हमारे अधिकांश कोयतुर सगाजन आज भी कृषि से जुड़े हुए हैं और अपने खेतों में इन दलहनी फसलों की पैदावार करके अपने घर की रसोई में दाल की कमी को पूरा करते हैं। वर्तमान समय की व्यस्त जीवन शैली और विकास के इस दौर में जहां हमारी भाषा धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही है, मैं आपको बताऊंगा कि इन दलहनी फसलों को गोंडी भाषा में क्या कहते हैं। तो चलिए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं अरहर को गोंडी भाषा में क्या कहते हैं। तो साथियों, अरहर को गोंडी भाषा में कई क्षेत्रों में तूरी या कई क्षेत्रों में राहड़ी के नाम से जाना जाता है। इस पर गोंडी भाषा में एक गीत भी बना है जिसके बोल हैं तूरी दाना तूरता पराइंतोना। बढ़ते हैं आगे, हमारा दूसरा दलहनी फसल है चना, जिसे गोंडी भाषा में हड़ई या हड़ईंग के नाम से जाना जाता है। साथियों, आपने कई बार अपने घरों में उड़द की दाल या उड़द की दाल से बने पकवान तो खाए ही होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं उड़द को गोंडी भाषा में क्या कहते हैं? चलिए मैं बताता हूँ। तो साथियों, उड़द को गोंडी भाषा में फुपुल के नाम से जाना जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। हमारा चौथा दलहनी फसल है कुल्थी, जिसे गोंडी भाषा में कोड़ेंग के नाम से जाना जाता है। मेरे क्षेत्र में यह फसल बहुत कम मात्रा में बोई जाती है। यह देखने में आपको मसूर के जैसा लग रहा होगा, लेकिन यह मसूर नहीं है। कोड़े दो रंगों का होता है, एक तो काले रंग का होता है और दूसरा हल्का भूरे रंग का होता है। अगला फसल है हमारा मटर। मटर को हमारे कोयतुरिंग या गोंडी भाषा में वटरा के नाम से जाना जाता है। बढ़ते हैं आगे, अगला है बरबट्टी, जिसे गोंडी भाषा में चनई के नाम से जाना जाता है।
हमारा अगला फसल है सेम, जिसे छत्तीसगढ़ी भाषा में सेमी और हमारी गोंडी भाषा में जाटा के नाम से जाना जाता है। साथियों, ये तो हो गई वो फसलें जो मेरे गांव में बोई जाती हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि दाल को गोंडी भाषा में क्या कहते हैं। तो साथियों, दाल को गोंडी भाषा में डारी कहा जाता है। कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं, लेकिन कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जिन्हें हम सुखाकर लंबे समय तक भंडार करके उपयोग कर सकते हैं। ऐसी सूखी हुई सब्जियों को छत्तीसगढ़ी भाषा में खुला के नाम से जाना जाता है और हमारी गोंडी भाषा में खुलियांग के नाम से जाना जाता है। हिंदी भाषा में इसे क्या कहेंगे ये तो मुझे पता नहीं साथियों। उदाहरण के लिए जैसे सूखी मछली, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे मीन खुलियांग। साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और अपने साथियों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। आप अपने सुझाव मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही गोंडी भाषा के नए नए शब्द सीखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार।